सीरियल सिलसला बदलते रिष्टों का एक बार फिर ले ट्विस्ट और टर्न के साथ रेडी है वेल इस सीरियल के राइटर्स की दाद देनी होगी जहां इस सीरियल का ट्रैक लाइन आप बिलकुल भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकते वैसे तो यह सीरियल हमेशा ही एक कॉंट्रवेर्शिल मैटर पर बना हुआ रहा है लेकिन नो डाउट यह लाइफ की रियालिटी को भी दर्शाता है जहां इस सीरियल को अपनी ओडियंस से जबरदस प्यार मिला तो टोलिंग भी द्रिश्टी धामी के शो छोड़ने के बाद हमें एक लव ट्रैंगल बनता हुआ दिख रहा था जहां कुनाल इशान और मॉली के बीच का ये लव ट्रैंगल था जहां मॉली नंदिनी की डेथ के बाद कुनाल के तरफ एक बार फिर एट्रेक्टेड फील करती है वहीं इशान नंदिनी से बेहद ही जादा प्यार करता है कुनाल इन सब को देख कर मॉली से क्लोज नहीं होना चाहता हाला कि उसे भी मॉली की उतनी ही जरूरत है लेकिन वो उसकी खुश्यों के लिए अपनी एक फ्रेंड को बुला लेता है आगे आने वाले आपिसोट्स में हम देखेंगे कि कुनाल किस तरह अपनी इस दोस्त महक के साथ मिलकर प्लानिंग करता है जिससे मॉली को ये लगता है कि कुनाल हमेशा से एक डिसीविंग बंदा था जो कभी भी किसी का नहीं हो सकता और इस तरीके से कुनाल मॉली को अपने आप से दूर कर पाएगा वहीं स्टोरी को अनप्रेडिक्टबल बनाने के लिए दूसरी स्टोरी लाइन ये भी चलेगी जहां हमें इशान की मा मॉली को कुनाल के घर और उससे रिलेटिड सारे रिष्टों को तोड़ने के लिए कहेंगी जहां वो मॉली को कहती है कि अगर इशान के लाइफ में मॉली को आना है तो उसे उसकी दीदा, रादी का और सबसे रिष्टे नाते तोड़ कर इशान की फामिली को एकसेप्ट करना होगा तो डाउट मॉली के लिए बहुत बड़ी डिमांड होगी जहां इशान के साथ उसे रिलेशनशिप तो चाहिए लेकिन उसके साथ साथ उसे दीदा, रादी का और बाकी घरवालों का साथ भी चाहिए ऐसे में देखना बेहरी इंटरस्टेंग होगा कि कहानी किस तरफ रुख करती है एक तरफ जहां कुनाल उसे इशान की तरफ पुश करना चाहता है वही इशान की मा इस रिलेशनशिप को बनने देने में थोड़ा ट्रबल तो क्रियेट करती दिख रही है वेल इन सब के बीच कहना होगा कि आने वाले कुछ और हफ़ते सिलसिला के लिए डेफिनेटल इंटरस्टिंग होने वाले है और इस वी शेर्ड विद यू बूट पर भी इनके दर्शकों की संक्या काफी जादा बढ़ गई है और इस इन बज कि ये शोड टीवी पर जल्द ही वापस भी आने वाला है फिलाल रिश्टा टीवी का में इतना ही अपने फेवरिट सीरियल और अक्टर अक्टरस से से रिलेटिड अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप करें चानल को सब्सक्राइब और फिलाल दें इस वीडियो को थामसा